कितना दीरान युष ने चमन कर दिया कितना दीरान युष ने चमन कर दिया हमने किसे के हवाले वतन कर दिया कितना वीरान हमने चमन कर दिया किसके हवाले हमने वतन कर दिया यह लाइन पढ़ने वारा और कोई नहीं कांग्रेस पार्टी के राज सवसदस राजमणी पटेल थे जिने अभी आप सुन रहे हैं एक बार हम फिर से आपको सुनाते हैं उसके बाद आगे की बात चीव करेंगे कितना दीरा ने उसने चमन कर दिया हम में किसे के हवाले बतन कर दिया कांग्रेस पार्टी के राज सवास सदस साब तोर से रीवा के सरकिट हाउस में पत्रकार वारता करके इन दिनों गोविन गण में किसानों की जमीन लेने के बाद उनको नौकरी ना देने के लिए बुलाई गई पत्रकार वारता में बाचीत कर रहे थे उनका साब तोर से कहना किसानों की मदद करने में सब को साथ आना चाहिए सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा हूं हम लोग सबसे पहले इस लाइन के सर्वे का मामला और इस लाइन प्रभाइब किसानों को बच्चों को नौकरी देने के मामला सदन में भी हमने उठाया था चटर से जानकारी भी आता कभी हमारे पास मीं आई कुछ सांसदों को जानकारी ही घिल गई है कि माने नियब बदा दिये इसमें हमारा सरकार सिवंद्रोध है और माघ है रे विभाग से भी है कि बहुत अहम मसला है किसानों के भविसे जुड़ा हुआ है और किसान का ये पूरी तरह से खेते ही धंधा है जिस पर उसका पूरा भविस निर्वर रहता है इसमें किसी तरह के गाउपेश से किसी तरह के टेक्निकल जानकारी के आधार पर इसको उंधाने की जरुवत नहीं है किसानों कहा कलिकार मागने की जरुवत नहीं है इसको सरकार को उधारता के साथ जिस तरह से पहले नियम था उसे नियम के आधार पर किसानों के एक परिवार्पते सदस्कों नौफरी देना चाहिए आज के सबसे ज्वलंत मुद्दे अडानी को लेकर भी उन्होंने जमकर भारती जंता पाटी पर निसाना साथा उनका साब तोर से कहना था दुनिया का दूसरे तीसरे नंबर का आदमी आपी कह रहे हैं अडानी था लेकिन जब टेक्स की बात आती है तो टेक्स नहीं दे रहा था कमाई में बढ़ता चला जार अगर ये बात आम आदमी ने की होती तो उसके घर में तुरब एडी सीवी आई की रेट पढ़ जाती लेकिन अडानी का मामला है कोई कुछ भी नहीं बोल रहा हूं सुनिये उन्होंने किस तरीके से जम करने साना शाधा अडानी मामले पर भारती जन्ता पार्टी की केंद्र की सरकार कांग्रेस पार्टी बेवजा अडानी पर आरोप लगा रही आप बेवजा किसी उद्योगपती को परशान कर रहे हैं कि देखिए बेवजा की परिवासा जो है हमारी दूसरी परिवासा है भारती जन्ता पार्टी की परिवासा में है कि हम बेवजा परिशान कर रहे हैं हम परिशान नहीं कर रहे हैं और हम उसके खिलाफ नहीं है लेक कामून जो है तो देश को बनाने के लिए है, समाज को बनाने के लिए प्रिज़त और धिकास के लिए हैं. इसलिए नहीं है कि उस परक्रिया में लोग का सोशन हो जाए, देश गर्थ के गर्ढ़े पर चला जाए और एक इंडिविजर कोई बषता रहे इसके लिए नहीं है. आडानी मामदें में तेवर इतना कहना कहते हैं, कि ठेक है, बैंक करके लिए है, और इन बैंकों का राफ्टी करन कांगर्स रेशी बज़ी से किया था, कि ये केबल चन्द पूंजी पत्यों के नहीं रहेंगे, ये आम जंता के होंगे, छोटी ब्यापारी के होंगे, जहां से इसके मदद दिलेगी, ऐसे बैंकों का पैसा बेशने होना चाहिए, सबसे ज्यादा अरगों खर्गों रुपय का कर्या आडानी जे लिया, लेना चाहिए इसकों भी रोते हैं, लेकिन उतना कर लेने के बाद ये भी सो कर रहे हैं, कि इससे हमको कमाई भी हो रहे है, लाखे तो मैं उसका सवाल इनी है, जबान लिपाद है, सबसे अधि कमाई हो रही है, सबसे जयादा कर्गा लिये हो, और सबसे जादा माने पूरी बालों की सूची में नाम है, तो फिर इसके बाद क्या ये प्राग धान है कि पैसा पताने तहीं बेंगा, क्या नहीं पताय जा रहा ह यहां से जोटे मुफ्या पारी है, वो टैक्स चोरी भी कारवाई होगा है, तो आज आपक्स चोरी भी रिया है। यहां से जोटे में उद्ढया पारी है वो टेस्स भी आज़ा जाए तक करवाई हो जाए तो टेक्स चोरी है अब यो खुद कह रहा है जंता के सामने किसी को प्रूव की जरूते ही है कि हम ग्ष्क टरूर कमा रहे हैं अब ट्रैक्स हमें करोर कमाने का दे रहे हैं अब ग्या ह प्रदेश केंद्र की सरकार पर जम कर निसादा निसाना प्रदेश कर निसाना है